हेलो दोस्तों, welcome to online study point. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके लिए जो भी कल सात राज्यों के naye rajyapal नियुक्त हुए हैं, जो चेंज हो गए हैं, सारे इस वीडियो में मैं आपको पूरा कवर करूंगा। और आप ये पक्का मान लीजिए हंड्रेड परसेंट श्योर कि आने वाले सभी एग्जाम्स में, जो 2018 में सभी एग्जाम होने वाले हैं, उनमें एक क्वेश्चन तो राज्यपाल से रिलेटेड पक्का पूछा जाएगा, क्योंकि सात राज्यों को naye rajyapal बदले। जब भी नई नियुक्तियां होती हैं राज्यपाल की तो एक क्वेश्चन पक्का बनता है, चाहे SSC का एग्जाम हो, RAILWAY, बैंक या फिर कोई भी टीचर का एग्जाम हो, PSC का एग्जाम हो, तो पक्का पूछा जाएगा। तो इसलिए भी इस वीडियो को आप स्किप मत करिएगा, लास्ट तक पूरा देखिएगा। उसके साथ साथ मैं बहुत सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताऊंगा राज्यपाल संबंधित, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्किप मत करके, इग्नोर मत करके पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, जरूर आपको फ़ायदेमंद होगा ये। चलिए, उसके साथ साथ मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ दोस्तों, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया, तो उस लिंक पे भी क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और मेरे द्वारा बनाए गए वीडियोस को Unacademy बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ में जो घंटी है बगल में बेल आइकन, उसको ज़रूर ऑन कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह की डेली वीडियोज़ मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों के साथ, ताकि उनकी भी मदद हो सके। चलिए सबसे पहले देखेंगे बिहार राज्य के बारे में। दोस्तों बिहार राज्य के जो naye rajyapal बन गए हैं वो बन गए लालजी टंडन। इससे पहले कौन थे ये भी पूछा जा सकता है, तो सत्यपाल मलिक थे इससे पहले, और उनके स्थान पर बना दिया गया है लालजी टंडन को। किसको? लालजी टंडन को अब जो है तो बिहार राज्य का नया राज्यपाल बना दिया गया है। इसको याद कैसे रखना है अब देखिए, बिहार का भोजपुरी का एक बहुत फेमस गाना है जिया हो बिहार के लाला। यदि आप लोग सुने होंगे, नहीं सुने हैं तो ये है जिया हो बिहार के लाला। तो देखिए बिहार के लाला गाने में ही है, लाइन में ही है, तो बिहार के लाला जो है तो naye rajyapal बन गए। ठीक है, अब आपको याद रहेगा जिया हो बिहार के लाला। ठीक है, इसको अन्यथा मत लीजिएगा, बस मैं याद करने के लिए इसको बता रहा हूँ, इसलिए आप लोग प्लीज़ इसको अन्यथा मत लीजिएगा। ठीक है, बस याद करने के लिए बताया हूँ। तो बिहार के naye rajyapal बन गए लालजी टंडन। अब यहाँ पे थोड़ा सा राज्यपाल के बारे में पूरी जानकारी जान लेते हैं दोस्तों, जो कि आपको क्लियर हो जाए पूरा। तो आपको बता दें कि राज्यपाल राज्य के एक संवैधानिक पद है जिसके द्वारा कार्यपालिका कार्य संचालित होते हैं। आपको बता दें कि भारतीय संविधान के आर्टिकल अनुच्छेद 153 में उल्लेख किया गया है कि प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा, परंतु एक व्यक्ति के दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। वर्तमान में उदाहरण आपको दे दूं कि जो मध्य प्रदेश की राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल, अभी वर्तमान में वो छत्तीसगढ़ का भी प्रभार संभाल रही हैं, क्योंकि अभी बलराम दास जी टंडन का पद पर रहते हुए निधन हो गया था। ठीक है, और उसके अलावा दोस्तों बता दूं कि आर्टिकल 154 के अंतर्गत उल्लेखित है कि राज्य की समस्त कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होगी, जिसका प्रयोग संविधान के अनुसार स्वयं या अधीनस्थ अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेगा। ठीक है, और राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो संविधान का आर्टिकल 155 के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, ठीक है। भारत को जो प्रेसिडेंट होता है वो राज्यपाल की नियुक्ति करता है। और राज्यपाल के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या होनी चाहिए, तो 35 वर्ष की आयु जो होती है पूर्ण होनी चाहिए राज्यपाल बनने के लिए, और भारत का नागरिक हो, ठीक है। इसके अलावा आपको बता दें कि आर्टिकल वन वन फिफ्टी सिक्स के तहत राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता है, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें कि जो है तो इनको नियुक्ति संबंधी जो शक्तियाँ होती हैं वो राज्य के लोक सेवा आयोग जो होते हैं, पीएससी के अध्यक्ष और सदस्य, उसके अलावा महाधिवक्ता, राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष और राज्य मानवाधिकार आयोग के राज्य और राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति करता है, ठीक है। इन सब की नियुक्ति राज्यपाल करता है। और एक जो है तो राज्यपाल में आपको बता दें कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 356 के तहत राज्यपाल के लिखित संदेश पर राष्ट्रपति संबंधित राज्य में राज्य की असंवैधानिकता के आधार पर राष्ट्रपति शासन लागू कर सकता है, ठीक है। राष्ट्रपति शासन लागू कर सकता है आर्टिकल 356 के तहत। तो ये आपको पता होना चाहिए राज्यपाल के बारे में, जब ये राज्यपाल की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। चलिए, तो बिहार के नए राज्यपाल बन गए हैं लालजी टंडन। इसी तरह आप पूरी वीडियो जरूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगला क्वेश्चन है जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर के जो नए राज्यपाल बन गए हैं वो बन गए हैं सत्यपाल मलिक। कौन बन गए हैं? सत्यपाल मलिक बन गए हैं जम्मू कश्मीर के नए राज्यपाल। इससे पहले कौन थे? एन एन वोहरा जी इससे पहले थे जम्मू कश्मीर के राज्यपाल। और जम्मू कश्मीर में वर्तमान में जो है तो राज्यपाल शासन लगा हुआ है, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर के नए राज्यपाल बन गए हैं एन एन वोहरा, ओ सॉरी सत्यपाल मलिक। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला है उत्तराखंड के जो नए राज्यपाल बन गए वो बन गए बेबी रानी मौर्य। कृष्णकांत पाल थे यहाँ पे उत्तराखंड के जो राज्यपाल इससे पहले थे कृष्णकांत पाल थे, वर्तमान में बन गए हैं बेबी रानी मौर्य, उत्तराखंड के नए राज्यपाल बनाए गए हैं। अगला जो है, अगला पॉइंट है सिक्किम के जो नए राज्यपाल बने हैं दोस्तों वो हैं गंगा प्रसाद। इससे पहले थे श्रीनिवास पाटिल, ठीक है। सिक्किम के नए राज्यपाल बन गए हैं गंगा प्रसाद, ठीक है। सिक्किम के नए राज्यपाल बन गए हैं गंगा प्रसाद, इससे पहले थे श्रीनिवास पाटिल। अगला क्वेश्चन है मेघालय के जो नए राज्यपाल बन गए दोस्तों वो हैं तथागत राय, और इससे पहले थे गंगा प्रसाद। मेघालय के नए राज्यपाल बन गए तथागत राय, इससे पहले थे गंगा प्रसाद। अगला है त्रिपुरा के नए राज्यपाल बन गए हैं कप्तान सिंह सोलंकी, और इससे पहले थे ये तथागत राय, ठीक है। त्रिपुरा के इससे पहले राज्यपाल तथागत राय बन गए हैं कप्तान सिंह सोलंकी। अगला है जो हरियाणा के नए राज्यपाल बन गए हैं सत्यदेव नारायण आर्य, और हरियाणा से इससे पहले राज्यपाल थे कप्तान सिंह सोलंकी, ठीक है। सत्यदेव नारायण आर्य बन गए हरियाणा के नए गवर्नर, इससे पहले थे कप्तान सिंह सोलंकी। तो ये थे सात राज्यों को नए राज्यपाल। I hope आपको ये पसंद आया होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर ज़रूर करिएगा, और कैसा लगा लाइक करके बताइएगा, कमेंट भी कर दीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपको all the best, thank you.